ग्यान प्रसाद शर्मा जी स्वागत है आपका आजी जी सर अलो गिजाज पुछाज बोल रहा हूं जी मेरे दो पोतों के उम्र बता दीजे एक बड़े की उम्र है पंग्रेचान जोनक कुमार और छोटे का नाम है सुसान कुमार ठीक है जी जो देखिए एक नस्खा बना लिजे फीपी सिख जी एक नस्खा बनाएं आपकी घर की चीज़े च्छे तो एक बाहर से लेनी पड़ेगी सौफ सौट जीरा तीन चीज़े किचन की है ना सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेथी मेथी का दाना एक बार और बोलता हूँ कभी लिखने से रह गया हो सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेथी सौ सो ग्राम खरीदें और इसको बारिक पाउडर बना ले और ये रखें एक चीज मिलेगी आपको नमक जैतून नमक जैतून एक ऐसा नमक है जो सौद में नमकीन नहीं होता नमक जैतून लिख लीजे और ये भी खरीद लीजे सो ग्राम और ये अलग रखी है अब इसको इस्तिमाल कैसे करना है दोनों बच्चों को ये पिलाना है एक एक खुराक जो छे चीजों का पाउडर है एक चमच बच्चों को खिलाईए और नमक जैतून एक चुटकी दो गिलास पानी मिलाके एक बच्चे को पिला दीजाए और इसी तरह दूसरे बच्चे को भी खाने से पहले भी ले सकते हैं खाने के बाद भी एक ही खुराक दिया करें बेश्टर लोग एक ही खुराक रोजाना लेने से अच्छे हो जाते हैं पढ़ने पर ये दो बार भी लिया जा सकता है आपके दो बच्चों का अच्छा होना ममकिन है